Hey guys, this is Rahul और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि oracle 11g Express Edition कैसे डाउनलोड एंड इंस्टॉल करें, क्योंकि हम लोग Queries रन करने वाले हैं SQL की, जो कि हम लोग करेंगे 11g Express Edition में। हम लोग इंटरप्राइज एडिशन डाउनलोड नहीं करेंगे क्योंकि वो बहुत बड़ा सेटअप होता है उसका। हमको सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए जो oracle डाउनलोड करना है वो हम लोग करेंगे एक्सप्रेस एडिशन, जो कि सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए होता है। ओके, तो सबसे पहले आपको Oracle 11g Express Edition का सेटअप फाइल डाउनलोड करना होगा, जिसके लिए हम लोग सबसे पहले चले जाते हैं अपने क्रोम ब्राउज़र में। क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना होगा Oracle, Oracle 11g Express Edition, Edition download. Okay, तो देखिए अभी ये ऑप्शन आ गए हैं। यहाँ पे हम लोग फाइंड करेंगे 11g वाला कोई है क्या। देखिए ये है database software downloads Oracle India. ये यहाँ पे आपको 11g release 2 जो दिखेगा, यहाँ पे हम लोग चले जाएंगे। देखिए oracle की साइट ओपन हो चुकी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो अभी लेटेस्ट में जो डेटाबेस oracle के जो रिलीज हुए हैं, जैसे oracle आपका 19.5 दिख रहा होगा, 19.3 दिख रहा होगा, इंटरप्राइज एडिशन है ये, जिसको हम लोगों को डाउनलोड नहीं करना है। देन हम उसके बाद नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे आपको मिलेगा oracle database express edition, जहाँ पे आपको देखने मिलेगा Oracle database 18c Express Edition, जिसको हम लोगों को डाउनलोड नहीं करना है। हम लोग डाउनलोड करेंगे Oracle database 11g release 2 express edition for Windows 64। अभी आपको पहले देखना होगा कि आपका जो कंप्यूटर है वो 64 बीट है या फिर 32 बीट है। अगर 32 बीट है तो आपको ये वाला डाउनलोड करना होगा, और अगर आपका 64 बीट है तो आपको ये 64 बीट वाला डाउनलोड करना होगा। ठीक है, तो हम लोग इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको ऑप्शंस देखने मिल जाएगी, जैसे Oracle database 11g release 2 express edition for Windows 64, 64 bit का होगा तो आप 64 बीट वाले पे क्लिक कीजिए। अगर आपका 32 बीट होगा तो 32 बीट पे क्लिक कीजिए। अगर आपका लिनक्स 64 बीट होगा तो आप लोग उस पर क्लिक कीजिए। तो मैं यहाँ पे विंडोज 64 बीट, जो मेरा 64 बीट लैपटॉप है, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने मिलेगा कि आपको जो लाइसेंस एग्रीमेंट है उसको एक्सेप्ट करना होगा, तो मैं यहाँ भी इसको एक्सेप्ट कर लेता हूँ। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए और डाउनलोड oracle का ऑप्शन आ गया है, ये जिप फाइल है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे आपको साइन इन का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे अगर आप अगर आपका oracle में अकाउंट अगर नहीं बना होगा तो आप लोगों को सिंपली उसको बनाना होगा क्रिएट अकाउंट पे जाके। बहुत सिंपल स्टेप्स है, आप लोग बना लोगे। देन मेरा पहले से बना हुआ है तो मैं यहाँ पे इसको साइन इन करूँगा, और साइन इन करने के तुरंत बाद ही आपको डाउनलोड का डाउनलोड आपका स्टार्ट हो जाएगा। अभी जैसे मेरे पास आईडीएम है तो मैं यहाँ पे इसको स्टार्ट डाउनलोड करूँगा।
ठीक है, आपकी इसमें ये डायरेक्टली डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। ओके, तो फिलहाल मैं इसको डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास ये ऑलरेडी डाउनलोडेड है। ओके, तो मैं अभी आपको बताऊंगा कैसे फाइल को अनजिप करें और कैसे Oracle 11g Express Edition को इंस्टॉल करें। ओके, तो जैसा कि मेरा डाउनलोडेड है तो मैं अपने फ़ाइल डेस्टिनेशन में चले जाऊंगा। आपका जो डाउनलोडेड है वो आपके डाउनलोड्स वाले में भी आ सकता है। मेरा एक स्पेसिफिक फोल्डर में डला हुआ है तो मैं उस पर चले जाऊंगा। ओके, तो आपको भी उस डेस्टिनेशन पे जाना होगा। देन आपको Oracle Express 11g का एक फोल्डर मिल जाएगा। जैसे ये मेरा फोल्डर है, आपका एक जिप फाइल होगा। ठीक है, देखिए ऐसी आपकी एक जिप फाइल होगी, उसको आपको राइट क्लिक करके क्या करना होगा, इसको मुझे एक्सट्रैक्ट करना होगा। ओके, अगर आपके पास विनरार नहीं है तो आप लोग उसको डाउनलोड कर लीजिए और जिसके वजह से आप लोग क्या कर सकते हो, एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। ओके, तो मेरे पास ये एक्सट्रैक्ट हो चुका है और मैं इस फोल्डर पे चले जाऊंगा। फोल्डर पे आपको एक ऑप्शन फोल्डर देखने मिलेगा डिस्क वन। डिस्क वन पे चले जाएंगे हम लोग। देन यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली क्लिक करेंगे सेटअप पे। सेटअप पर क्लिक करने के बाद आपको विंडोज़ एडमिनिस्ट्रेटर का एक अलाउ का ऑप्शन आ जाएगा, इसमें आपको अलाउ करना होगा। ठीक है, इसमें हम लोग यस कर देंगे। देन आपका इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। ओके, देखिए स्टार्ट हो चुका है। अगर आपके पास हाईएस्ट अगर प्रोसेसर है, ठीक है, अगर आपको न्यू जनरेशन का अगर आपके पास प्रोसेसर है तो आपका फास्टली इंस्टॉल होगा। ओके, तो ध्यान रखिए आपके प्रोसेसर के ऊपर आपका इंस्टॉलेशन डिपेंड है और आपके लैपटॉप में या फिर कंप्यूटर में कितनी रैम है उसके ऊपर भी आपका इंस्टॉलेशन डिपेंड होता है। ओके, हम लोग एक्सप्रेस एडिशन कर रहे हैं तो इसको तो ज़्यादा समय नहीं लगता, लेकिन आप लोग अगर इंटरप्राइज एडिशन अगर डाउनलोड करते हो तो उसको काफ़ी समय लगता है इंस्टॉल होने को। तो एजुकेशन पर्पस के लिए हम लोग मेनली बेसिकली oracle जो एक्सप्रेस एडिशन है इसी को यूज़ करते हैं। देखिए हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपको लाइसेंस एग्रीमेंट का एक ऑप्शन आएगा जिसको आपको एक्सेप्ट करना होगा। तो मैं इसको I accept the terms in the licence agreement, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। देन आफ्टर हम लोग क्लिक कर देंगे नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको डेस्टिनेशन लोकेशन का एक ऑप्शन आएगा, जहाँ पे देखिए destination folder C Oracle E X C एक बना हुआ है। अब यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है तो मैं इसको डिफ़ॉल्ट ही रहने दूंगा और मैं इसको कर दूंगा फिर नेक्स्ट। ये कोई एक ऑप्शन है तो मैं इसको यस कर दूंगा। देन इसके बाद में आपको आएगा एक ऑप्शन पासवर्ड क्रिएट करने का। ओके, तो जब भी आप oracle इंस्टॉल करते हो तो आपको पासवर्ड देना उसमें बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, क्योंकि डेटाबेस से रिलेटेड चीज़ है। तो मैं यहाँ पे एक पासवर्ड सेट कर देता हूँ, जैसे राहुल, जैसे मैंने पासवर्ड सेट कर दिया।
ओके, पासवर्ड सेट करने के बाद मैं इसको नेक्स्ट करूँगा। नेक्स्ट करने के बाद मैं इसको करूँगा इंस्टॉल। तो देखिए हमारे यहाँ पे सेटअप स्टार्ट हो चुका है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपके प्रोसेसर के ऊपर आपका जो इंस्टॉलेशन है वो क्या होता है, डिपेंड होता है। अगर आपका आई फाइव होगा, आई सेवन होगा तो आपका बहुत फास्ट होगा, ठीक है। अगर आपकी इसमें अगर एट जी बी अगर रैम होगी तो वो फास्ट क्या होगा, इंस्टॉल होगा, ठीक है। अब मेरी इसमें जैसे I three processor है तो ये थोड़ा सा स्लो ही हो रहा है as compare to I five और आई सेवन प्रोसेसर। तो देखिए यहाँ पे हमारा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। इसको हम लोग करेंगे फिनिश। तो अभी इसको स्टार्ट कैसे करना है अभी हम लोग वो देखेंगे। तो हमको सिंपली इसके जो आइकॉन है गेट स्टार्टेड विद oracle, यहाँ पे आप लोग जा सकते हो। यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है, Windows can not find S T T P, ये जो पाथ है इसमें हम लोगों को कुछ करेक्शन करना होगा। तो ये करेक्शन हम लोग कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है। तो इसके लिए आपको जाना होगा आपके डेस्टिनेशन पे जहाँ पे आपका oracle क्या हुआ है, इंस्टॉल हुआ है। तो उसके लिए हम लोग चले जाएंगे सिंपली अपने फाइल एक्सप्लोरर में। यहाँ पे हम लोग जाएंगे अपने विंडोज सी में। विंडोज सी में आने के बाद हमको एक मिलेगा oracle E X C E, ठीक है। हमको यहाँ पे जाना होगा। फिर उसके बाद में ऐप में, ऐप में जाने के बाद oracle में, oracle में जाने के बाद में आपको जाना होगा प्रोडक्ट में। प्रोडक्ट में जाने के बाद में आपको 11.2.0 वाले फोल्डर में, फिर then server, और सर्वर में आने के बाद यहाँ पे आपको एक मिलेगा गेट स्टार्टेड। तो इसके ऊपर आपको करना होगा राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद हम लोग करेंगे यहाँ पे प्रॉपर्टीज, और प्रॉपर्टीज में हम लोग जो परसेंटेज के अंदर जो लिखा हुआ है हम लोग इसको क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे। हम लोग इसको, आपको ये हटाना होगा और यहाँ पे टाइप करना होगा 8080। इसके बाद में हम लोग इसको करेंगे अप्लाई एंड then okay. इसके बाद में हम इसको क्लोज करेंगे, एक बार रिफ्रेश करेंगे, then अभी हम लोग इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए oracle का विंडो ओपन हो चुका है। यहाँ पे देखिए आपको स्टोरेज वाला एक ऑप्शन देखने मिल जाएगा, सेशन, पैरामीटर्स। अभी हमको इसमें कुछ नहीं करना है, हमको जाना है एप्लीकेशन एक्सप्रेस में। एप्लीकेशन एक्सप्रेस में जाने के बाद हमको यूज़र नेम और पासवर्ड डालना होगा, ठीक है। अभी हमारा जैसे यूज़र नेम तो बना हुआ नहीं है, लेकिन oracle के जो डेटाबेस में जो पहले से जो बना हुआ है हम लोग उसका यूज़ करेंगे। जैसे सिस्टम जो बना हुआ है हम लोग वो टाइप करेंगे यहाँ पे सिस्टम, एंड then हम लोगों ने जो इंस्टॉलेशन के समय जो पासवर्ड डाला हुआ था हम लोग उसका यूज़ करेंगे, ठीक है। यूज़र नेम और पासवर्ड डालने के बाद में हम लोग करेंगे लॉगिन। देखिए यहाँ पे हमारा लॉगिन हो चुका है। अब यहाँ पे हमको खुद का जो वर्क स्पेस है वो हमको बनाना होगा, ठीक है। हम लोग जो भी Queries वगैरह रन करेंगे वो कहाँ पे स्टोर होगी, वो हमको एक वर्क स्पेस बनाना होगा। अगर आपका पहले से बना हुआ है तो आप लोग यहाँ पे already have an account and log in here यहाँ पे जा सकते हो अगर आपका पहले से बना हुआ है, नहीं तो अभी हम लोग यहाँ पे बनाएंगे। अब मैं यहाँ पे अपना नया वर्क स्पेस बना रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे नाम दूंगा सबसे पहले प्रो कोड, ठीक है। एप्लीकेशन एक्सप्रेस यूज़र नेम भी प्रो कोड ही दूंगा, पासवर्ड सेट कर दूंगा मैं, और पासवर्ड सेट करने के बाद मैं इसको करूँगा क्रिएट वर्क स्पेस। तो देख सकते हो आप लोग successfully created workspace pro code. To begin click here to log in. तो हम लोग यहाँ से अभी इसको लॉगिन कर सकते हैं, हमारा वर्क स्पेस सक्सेसफुली बन चुका है। तो हम लोग यहाँ पे click here to log in करेंगे। Then after यहाँ पे अब मैं अपना जो वर्क स्पेस है उसको ओपन कर सकता हूँ, ठीक है। पासवर्ड डाल के मैं डायरेक्टली लॉगिन कर दूंगा। वर्क स्पेस और यूज़र नेम ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाता है। आफ्टर लॉगिन आपको फिर आपका एप्लीकेशन एक्सप्रेस का एक ऐसा विंडो अपीयर होगा जहाँ पे अभी आपको क्या करना है, क्यूरी रन करना है। क्यूरी रन करने के लिए आपको जाना होगा SQL वर्कशॉप में। SQL वर्कशॉप में आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा SQL कमांड्स का। SQL कमांड्स में चले जाएंगे हम लोग। अब यहाँ पे आप लोग अपनी जो क्यूरीज है SQL क्यूरीज यहाँ पे आप लोग रन कर सकते हो। तो यहाँ पे जैसे मैं एक अपनी क्यूरी रन करता हूँ, जैसे select okay star from tab, okay, और मैं इसको अभी रन कर दूंगा। रन करने के बाद देख सकते हो यहाँ पे मेरे टेबल्स जो है वो अपीयर हो रहे हैं, मीन्स हमारी क्यूरी जो है वो सक्सेसफुली रन हो रही है। ओके, तो ये हो गया आपका इंस्टॉलेशन प्रोसेस। इस तरीके से आप लोग यहाँ पे क्यूरीज को आपकी रन कर सकते हो SQL की। ओके, तो इसको लॉगिन करने का एक और तरीका है, मैं आपको बता रहा हूँ। इसके लिए आपको सिंपली अपना गूगल क्रोम ऑन करना होगा। यहाँ पे यूआरएल की जगह आपको टाइप करना होगा local host, okay, local host then colon then 8080 slash apex, enter करेंगे तो देखिए आपका डायरेक्टली लॉगिन का ऑप्शन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग डायरेक्टली क्या कर सकते हो, लॉगिन कर सकते हो। ओके, तो आपका जैसे वर्क स्पेस है प्रो कोड, ओके, और यूज़र नेम भी हमारा क्या था, प्रो कोड, पासवर्ड डाल देंगे और इसको कर देंगे हम लोग लॉगिन। तो देखिए आप लोग इस तरीके से इसको लॉगिन कर सकते हो। देन आपको मैं कुछ खास चीज़ें बताता हूँ। जैसे अगर मैं स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ तो स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे मुझे बहुत सारी चीज़ें oracle से रिलेटेड मिल जाएगी। जैसे यहाँ पे स्टॉप डेटाबेस है, स्टार्ट डेटाबेस है और रन SQL कमांड लाइन। अगर मैं यहाँ पे अगर रन SQL कमांड लाइन पे अगर क्लिक करता हूँ तो एक कमांड प्रॉम्प्ट जो है वो ओपन हो जाएगा और मैं यहाँ पे यूज़र नेम और लॉगिन का यूज़ करके यहाँ पे मैं अपनी क्यूरीज को क्या कर सकता हूँ, रन कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं इसके बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, ठीक है, या फिर हम लोग कभी ना कभी इसको देखने ही वाले हैं, ओके। तो ये होता है आपका कमांड लाइन का option. So this is the installation process of Oracle 11g Express Edition. So अगर कुछ प्रॉब्लम आए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, ओके।